इस मॉड्यूल में हम फाइलम एनिलिडा की क्लास Hirudinea का रिप्रेजेंटेटिव लीच के बारे में एक्सक्रीटरी सिस्टम को डिस्कस करेंगे। लीच जो कि फाइलम एनिलिडा का एक इम्पॉर्टेंट रिप्रेजेंटेटिव है, ये एक्टोपैरासाइट है। वर्टिब्रेट्स पे, ह्यूमन बींग्स के ऊपर, बफलोज के ऊपर और मुख्तलिफ वर्टिब्रेट्स की स्किन के ऊपर ये एज एन एक्टोपैरासाइट हमें रहता हुआ मिलेगा। अब लीच जो है, जहाँ तक इसके एक्सक्रीटरी सिस्टम का ताल्लुक है, इसमें Excretion के लिए जो ऑर्गन्स इन्वॉल्व हैं उनको हम कहते हैं प्रोटोनेफ्रीडिया। प्रोटोनेफ्रीडिया के 10 से 17 पेयर्स जो हैं वो मौजूद हैं और लीच की बॉडी चूँकि सेगमेंटेड है इसलिए हर सेगमेंट के साथ अपना एक प्रोटोनेफ्रीडियम जो है वो मौजूद होगा। अब ये मेटानेफ्रीडिया जो है ये क्या करती हैं? मेटानेफ्रीडिया हाईली स्पेसिफाइड स्ट्रक्चर है। इनके साथ जो ओपनिंग है उसको हम कहेंगे नेफ्रोस्टोम। इसके अलावा इसके साथ एक ट्यूब्यूल मौजूद है, एक इसके साथ कैप्सूल मौजूद है जो कि कप शेप्ड है। ये सारे के सारे स्ट्रक्चर जो हैं ये इन्वॉल्व होते हैं कि सिलोमिक फ्लूइड के अंदर से बॉडी के वेस्ट प्रोडक्ट्स को निकाल सकें। इसके अलावा जो दूसरा अहम स्ट्रक्चर जो Excretion में इन्वॉल्व है वो है इसके अंदर क्लोरागोजेन टिश्यूज़। अब क्लोरागोजेन टिश्यूज़ क्या करते हैं? ये प्रोलिफरेट होंगे through the body cavity, proliferate होके पूरी बॉडी के अंदर इनकी ब्रांचेस चली जाएंगी और हर ब्रांच जो है फिर सिलोमिक फ्लूइड से वेस्ट मटेरियल को कलेक्शन का प्रोसेस जारी रखती है। अब लीचीज़ जो हैं ये क्या करती हैं? They normally excrete the plasma. कहाँ से? From the ingested blood meals. क्योंकि ये एक्टोपैरासाइट हैं, ये वर्टिब्रेट्स का ब्लड जो है वो इनकी डाइट है। अब जब वर्टिब्रेट्स का ब्लड इनकी डाइट है तो इनके लिए Excretion क्या होगी? उसी ब्लड के अंदर जो वेस्ट प्लाज्मा है that will serve as an excretory by product और excretory product to be excreted by the protonephridia. अब Excretion जो है नॉर्मली हर वक्त लीच की बॉडी में एक्टिव नहीं होगा। क्यों कब एक्टिव होगा? अब ये चूँकि पैरासाइट है, होस्ट के ऊपर डिपेंडेंट है, जब भी इनको होस्ट मिलेगा डाइट के लिए ये उसके ब्लड को सक करेंगी, उसके साथ ही इनके अंदर Excretion का प्रोसेस जो है वो एक्टिव हो जाएगा। अब जैसे जैसे इनकी फीडिंग का प्रोसेस इंक्रीज़ करेगा, फीडिंग की एफिशिएंसी इंक्रीज़ करेगी, तो इसके अंदर उसकी एफिशिएंसी के इंक्रीज़ करने के साथ जितना ब्लड बॉडी के अंदर एज अ फूड एंटर होता जाएगा उतना ही इसके साथ साथ डाइजेशन का प्रोसेस भी एक्टिव होगा।
अब लीची की इंजेशन जो है इसमें ज़्यादातर जो इन्वॉल्व हैं वो हैं स्टीरियोटाइप्ड मस्कुलर मूवमेंट्स, क्योंकि लीच की बॉडी में इसका सक जो है, एक इसका सकर पोस्टीरियर साइड पे है, एक इसका सकर एंटीरियर साइड पे है। एंटीरियर साइड पे जो सकर है उसके वो मस्कुलर है, उसकी मस्कुलर मूवमेंट्स होंगी, वो बॉडी के साथ स्किन के साथ फिक्स होगा, फिक्स होने के बाद वहाँ से ब्लड को फिर सक करेगा। अब ये इसके साथ जो हैं स्टीरियोटाइप मस्कुलर मूवमेंट्स, ये सलाइवा को सिक्रीट करेंगी और उसके साथ ही जो प्लाज्मा है दैट इज़ आल्सो एक्सक्रीटेड। अब इस डायग्राम में आप लीच को देख सकते हैं, ये लीच का एक टिपिकल स्ट्रक्चर है। ये इसकी बॉडी सेगमेंटेड है, it starts from the mouth and ends at the anus. These are all its segments. अब हर सेगमेंट जो है उसके ऊपर एक नेफ्रीडियम जो है वो या प्रोटोनेफ्रीडियम स्ट्रक्चर्स वो मौजूद हैं। ये प्रोटोनेफ्रीडियम जो हैं they are involved in the process of excretion. They will take out waste products from the blood that is ingested by the leech being a parasite.